नमस्कार दोस्तों, 17th जनवरी 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। मैं बता दूं आज सात आर्टिकल्स छपे हैं, सात के सातों इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी के लिए इस पर्टिकुलर video में मैं आपके साथ चार आर्टिकल्स कंप्लीट करूंगा, बाकी तीन में इंडिविजुअल वीडियोस में पाँच पाँच छः छः मिनट में आपको समझा दूंगा। अभी के लिए चार आर्टिकल्स कौन से मैं आपके साथ टेकअप करने वाला हूं, तो पहला आर्टिकल है Taxing Crypto currency transactions. हमारे देश के अंदर अगर क्रिप्टो करेंसी के ट्रांजैक्शंस को टैक्स करना हो तो किस प्रकार से उसको टैक्स किया जाएगा, क्या-क्या चैलेंजेस यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन के सामने और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के सामने आ सकते हैं, इनके बारे में इस आर्टिकल में बताया गया है, तो इसको देखेंगे। अगला जो आर्टिकल है वो है storm warnings of a Megacity collapse. देखिए इसमें बात की गई अभी 30 दिसंबर 2021 को चेन्नई में जो खतरनाक बारिश हुई है, तो ऐसे बारिशों के लिए हमारे देश में क्या किया जा रहा है, जब जो हमारे बिल्कुल ही आप कह लो डेंसली पॉपुलेटेड अर्बन पॉकेट्स है, जैसे चेन्नई हो गया, मुंबई हो गया, जब यहाँ पे अनप्रेसिडेंटेड वेदर इवेंट्स आ जाते हैं तो इस रिस्पेक्ट में हम क्या कर रहे हैं, क्या हमारी पॉलिसी में कुछ चेंजेस हुए हैं, किस हद तक इस प्रकार के इवेंट्स हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं, प्रॉब्लम क्या है, इन सब चीजों के बारे में यहाँ पे बातचीत करी गई है। जो भी यहाँ पे पैंतरे अपनाए गए हैं इन चीजों को सॉर्ट आउट करने के लिए, क्या वो इफेक्टिव हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, तो क्यों नहीं हो रहे हैं, इन सब चीजों को यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। फिर अनकॉन्कर्ड, रिसेंटली ही साउथ अफ्रीका में टेस्ट सीरीज हार गई है इंडिया, तो इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखें तो क्या कमी रह गई थी इंडिया के अप्रोच में, इसके बारे में यहाँ पे बातचीत की गई है। और अभी रिसेंटली इंडिया के external affairs minister S Jaishankar साहब ने श्रीलंका के जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं बसिल राजपक्षे साहब, इनके साथ एक वर्चुअल मीटिंग की है और इस वर्चुअल मीटिंग में इंडिया ने श्रीलंका को एश्योर किया है कि हम आपकी मदद करेंगे। इंडिया के पास ज्यादा ऑप्शंस है नहीं, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है चाइना के बढ़ते स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस को अगर श्रीलंका में कंटेन करना है तो इंडिया को इन्वॉल्व होना ही पड़ेगा श्रीलंका की सरकार के साथ। और चलिए इन चार आर्टिकल्स के बाद मुझे लगता है एक आर्टिकल यहाँ पे और डिस्कस हो जाएगा, तो मैं ये आर्टिकल आपके साथ डिस्कस कर लेता हूँ, super spreaders in the making. Andhra Pradesh की अगर आप बात करो तो संक्रांति के फेस्टिवल के समय पे, मकर संक्रांति है ना, इसको अलग-अलग प्रकार से पूरे देश में मनाया जाता है। तो आंध्र प्रदेश में मकर संक्रांति के बाद कुछ दिनों के लिए एक रूस्टर फाइट का फेस्टिवल मनाया जाता है। तीन डे की रूस्टर फाइट्स होती है जहां पे दिन और रात मुर्गों को आपस में लड़ाया जाता है, चक्कू उन मुर्गों के साथ बांध के। अब ये जो पर्टिकुलर रूस्टर फाइट वाला इवेंट है ना, इसमें खूब सट्टेबाजी होती है, शराब वगैरह बिकती है, आसपास के जो होटल्स में लोग रहते हैं तो होटल वगैरह की बिक्री बढ़ जाती है। तो इस कंटेक्स्ट में देखो तो ये जो इवेंट है आंध्र प्रदेश के अंदर रूस्टर फाइट वाला तीन दिन का, ये एक सुपर स्प्रेडर में कन्वर्ट हो सकता है। आंध्र प्रदेश में कोरोना वायरस बहुत तेजी से फैल सकता है अगर आप ओमिक्रॉन की थर्ड वेव को ध्यान में रखें तो। तो इस पर्टिकुलर आर्टिकल को हम देखेंगे। तो कुल मिला के पांच आर्टिकल्स हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरुआत ही हम इस रूस्टर वाले आर्टिकल से करते हैं। आगे बढ़ने से पहले video पे लाइक का बटन दोस्तों, if possible please click the join button, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों ही चीजों का लिंक नीचे दिया हुआ है दोस्तों।
और अगर आपके कुछ व्यू पॉइंट्स हैं, कुछ आप एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताना चाहते हैं तो आप कमेंट्स के थ्रू मुझे बता सकते हैं। video पे लाइक कर दीजिए, video के एंगेजमेंट को बढ़ाने के लिए जितना ज़्यादा आप लाइक, शेयर और कमेंट करेंगे उतना ही यूट्यूब की एल्गोरिथम्स इस प्रकार की वीडियोस को और रिकमेंड करती हैं व्यूअर्स को। चलिए, super spreaders in the making. देखिए, कोविड नाइनटीन के पैंडेमिक के समय पे high famed rooster fights in आप आंध्र प्रदेश। देखिए, मुर्गों को लड़ा के देखना, ये जो पर्टिकुलर प्रकार का फेस्टिवल है ये पूरे सब कॉन्टिनेंट में फेमस है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में। चाहे आप इंडिया की बात कर लो, पाकिस्तान की बात कर लो, अफगानिस्तान की बात कर लो, बांग्लादेश की बात कर लो, हर जगह पे मुर्गों को लड़ा के, बर्ड्स को लड़ा के देखा जाता है। इस कंटेक्स्ट में अगर आप आंध्र प्रदेश की बात करें तो ओमिक्रॉन देश में बहुत तेजी से फैल रहा है। ढाई लाख से ज्यादा केसेस निकल के आए हैं कल ओमिक्रॉन के। अब इसके बावजूद भी कोस्टल आंध्र प्रदेश में एक तीन दिन के रूस्टर फाइट के फेस्टिवल की तैयार हो रही है। ये तैयारी हर साल होती है, हर साल इस फेस्टिवल में जोरों शोरों से लोग पार्टिसिपेट करते हैं। चौदह जनवरी को शुरू होता है, तीन दिन तक चलता है। कोर्ट के डायरेक्टिव्स हैं, ऑर्डर से कि भाई स्ट्रिक्ट विजिलेंस होना चाहिए, लेकिन इस ब्लड स्पोर्ट में, ब्लड स्पोर्ट क्यों? चूंकि यहाँ पे बर्ड्स की तो मौत होती है, जो रूस्टर्स हैं, जो चिकन है, उनकी तो यहाँ पे देखो मौत होगी। और देखने कौन आते हैं? लाखों की तादाद में लोग आते हैं। अब ये लाखों की तादाद में लोग अगर एक दूसरे के साथ आ रहे हैं और किसी को कोरोना वायरस है तो कोरोना वायरस यहाँ पे फैल सकता है, तो यहाँ पे कोरोना वायरस के फैलाव के चलते भी मौतें हो सकती हैं। इस पर्टिकुलर फाइट में होता क्या है कि जो रूस्टर्स हैं उनमें शार्प नाइफ्स फिट कर दिए जाते हैं, फिर इन शार्प नाइफ्स को रख के रूस्टर्स आपस में लड़ते हैं। ऑब्वियस सी बात है, एक बर्ड किसी ना किसी दूसरी बर्ड को चोट मारेगी और यहाँ पे बर्ड्स की मौत तो होगी, ठीक है। तो ये बर्ड्स आपस में तब तक लड़ती रहती हैं जब तक एक सरेंडर नहीं कर देती या मर नहीं जाती। स्टेक्स बहुत हाई होते हैं, बड़े-बड़े सट्टे यहाँ पे लगाए जाते हैं, करोड़ों की तादाद में यहाँ पे सट्टे लगाए जाते हैं कि ये बर्ड जीतेगी या ये बर्ड जीतेगी। और पैसों के अलावा लोग अपना एग्रीकल्चरल लैंड, घर, कार और दूसरी प्रॉपर्टी तक सट्टे पे दांव पे यहाँ पे लगा देते हैं। मतलब बर्ड फाइट्स इतनी ज्यादा प्रिडोमिनेंट है, इतना ज्यादा मजा आता है लोगों को, जैसे पत्ते में लोग नहीं सट्टे में जुए में सब हार जाते हैं। आपने एक चालीस की लास्ट लोकल जैसी मूवीज में देखा होगा कि उसने अपना फ्लैट ही लगा दिया दांव पे। उस प्रकार से यहाँ पे रूस्टर फाइट में, मुर्गों की लड़ाई में लोग अपनी प्रॉपर्टी और कह लीजिए कार वगैरह दांव पे लगा देते हैं। मतलब इतना मजा आता है उनको यहाँ पे। और इसके साथ साथ गैम्बलिंग और लिक्वर ट्रेड। अब लाखों की तादाद में लोग इकट्ठा हो रहे हैं, सामने मुर्गों की लड़ाई चल रही है, तो उसके साथ एंटरटेनमेंट चाहिए, तो एंटरटेनमेंट में बैठे दारू पी रहे हैं, शराब पी रहे हैं, गैम्बलिंग के लिए वहां पे डेंस खोल दिए गए। तो ये स्पोर्ट बहुत कॉमन है कोस्टल आंध्र प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। ईस्ट और वेस्ट गोदावरी, कृष्णा, गुंटूर डिस्ट्रिक्ट्स में तो बड़े-बड़े पॉलिटिशियन और वहां के सिने स्टार्स, बड़े-बड़े बिजनेसेस के हेड्स, एनआरआईज तक आके इन फेस्टिवल्स में पार्टिसिपेट करते हैं। क्योंकि वो इन्हीं इलाकों के हैं, बचपन से उन्होंने इन फेस्टिवल्स को होते देखा है, तो ये फेस्टिवल्स और इवेंट्स उनकी लाइफ के अब एक पार्ट बन गए, ठीक है।
तेलंगाना, कर्नाटका और तमिलनाडु से भी लोग इन पर्टिकुलर फेस्टिवल्स में आंध्र प्रदेश में पार्टिसिपेट करने आते हैं। और जिस जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी में फेस्टिवल हो रहा होता है वहां का जो लोकल पॉलिटिशियन होता है, एमपी होता है, एमएलए होता है, वो ओवरऑल इन गेम्स में होस्ट करता है, इनफॉर्मल तरीके से इनके अरेंजमेंट्स करवाता है। तो रोस्टर फाइटिंग एक प्रकार का ओपन सीक्रेट है स्टेट में। लीगली इस प्रकार की फाइट्स को आप सही नहीं बोल सकते, लेकिन उसके बाद भी ये फाइट्स ओपनली होती हैं, लोगों के अंदर इनकी एक्सेप्टेबिलिटी ज्यादा है। और अगर कोई पॉलिटिशियन इनके अगेंस्ट बात करेगा तो अगली बार उसका इलेक्शन जीतना मुश्किल हो जाएगा। बड़े बड़े कटआउट्स और बैनर्स लगाए जाते हैं, सेलिब्रिटीज इनको देखने आते हैं, अरेना, स्टेंट्स, सीटिंग, पार्किंग सबका इस्तेमाल किया जाता है, रेस्टोरेंट और होटल्स खचाखच भरे होते हैं। जैसा होता है ना कि फेस्टिवल के समय पे, न्यू ईयर के समय पे होटल वगैरह महंगे हो जाते हैं। जैसे कि अगर आप गोवा वगैरह चले जाओ न्यू ईयर के समय पे तो होटल बड़े महंगे होंगे, क्योंकि वो उनका सीजन टाइम होता है। तो इसी प्रकार से जहां पे ये रूस्टर फाइट्स हो रही है वहां पे जो होटल रेस्टोरेंट वगैरह है उनका सीजन का टाइम होता है, महंगी बिक रही होती है चीजें, डिमांड बहुत ज्यादा होती है अकोमोडेशन की और फूड की। और ये रोस्टर फाइट्स फ्लड लाइट्स तक के अंदर होती है। फ्लड लाइट्स आपने देखा जब डे एंड नाइट मैच हो रहा होता है क्रिकेट का, तो ऊपर बड़ी बड़ी लाइटें चल रही होती हैं, रात के समय भी मैच चल रहा होता है। तो यहाँ पे मुर्गों के लिए भी फ्लड लाइट्स लगाई जाती हैं, मुर्गों की लड़ाई देखने के लिए रात में लाइटें जल रही होती हैं। तो पैंडमिक के बीच में इस प्रकार की फाइट्स होना ये अपने आप में एक मुश्किल बात है, ठीक है ना। मुश्किल बात क्यों? क्योंकि कोरोना फैल सकता है। अभी के लिए आंध्र प्रदेश में 3000 पॉजिटिव कोविड केसेस आए हैं वेडनेसडे को, बट एक्चुअली में फिगर कम हो सकता है जो कि आंध्र प्रदेश में टेस्टिंग उस लेवल पे नहीं हो रही है। तो there is potential for under reporting, मतलब केसेस कम रिपोर्ट हो रहे हो, तो हो सकता है 3000 केसेस ज्यादा हो, कितने ज्यादा उसके बारे में नहीं कहा जा सकता। लेकिन डेफिनेटली फेस्टिवल के समय पे हजारों की तादाद में लोग आएंगे। आसपास की जगहों पे जहां पे फेस्टिवल्स होते हैं लोग वापस आ रहे हैं, तो टोल प्लाजा पे लंबी लंबी लाइंस देखने को मिल रही है, हाईवेज पे प्रॉपर फेस्टिवल मूड यहाँ पे बना हुआ है। सरकार प्रॉपर तरीके से सोशल डिस्टेंसिंग के मैकेनिज्म फॉलो नहीं कर पा रही है, क्योंकि मेला सा लग जाता है और मेले के अंदर आप क्या ही सोशल डिस्टेंसिंग करोगे, ठीक है। पुलिस की भी अपनी एक कैपेबिलिटी होती है। तो अगर आप देखें तो इंडिया के अंदर फेस्टिवल्स, कस्टम्स, ट्रेडिशंस, ये कहीं ना कहीं हमारी सोसाइटी का एक पार्ट है, जरूरी है। लोगों की आप कह लो सोशल इंटरेक्शन इनसे बढ़ता है, उनका सोशल सेटिस्फैक्शन इनसे बढ़ता है। लेकिन हम ये भूल गए हैं कि second wave of the corona के दौरान क्या हुआ था, किस हद तक लोग मरे थे, और जिस प्रकार से नेग्लिजेंस और lack of COVID nineteen appropriate behaviour second wave के दौरान हुआ था, कुछ कुछ वैसा ही इस समय पे हो रहा है। तो इसको यहां पे रोकने की जरूरत है। रोकने के लिए पुलिस ने कुछ जगहों पर रेड मारी है, तो हंड्रेड्स ऑफ लोगों को बुक किया है, मनी, नाइफ्स, रूस्टर्स, इन सबको यहाँ पे ओवरऑल मतलब पकड़ा गया है, रिकवर किया गया है। लेकिन उसके बावजूद भी आप देखिए तो ये जो रूस्टर फाइट वाले गेम है ये चलेंगे, क्योंकि लोकल पॉलिटिकल लीडर्स और बिजनेसमैन का इनको सपोर्ट है, लोग इनको चाहते हैं। तो जहां पे लोग और रूलिंग क्लास के लोग और अमीर लोग इस प्रकार की चीजों को करवाने पे उतारू है तो वो होगी जरूर। और ऐसे इवेंट्स सुपर स्प्रेडर्स बन सकते हैं। भले राज्य की सरकार ने कर्फ्यू लगा रखा है, रात को 11 बजे से सुबह 5 बजे तक कुछ नहीं होगा, 31 जनवरी तक जितनी भी रिली फेस्टिवल गैदरिंग्स जैसे कि फॉर एग्जांपल शादी वगैरह है या फिर कोई कॉन्ग्रेगेशन है, तो उस केस में मैक्सिमम 200 पार्टिसिपेंट्स आ सकते हैं। इस प्रकार के बहुत सारे आप कह लीजिए रिस्ट्रिक्शंस लगाए गए आंध्र प्रदेश के अंदर, लेकिन इस प्रकार के फेस्टिवल्स में रिस्ट्रिक्शंस को इग्नोर कर दिया जाता है। ऐसा इनडायरेक्टली ऑथर यहाँ पे बोल रहा है, जो कि पब्लिक हेल्थ के पर्सपेक्टिव से बिल्कुल भी सही नहीं है। ठीक है, let's see आगे क्या होता है यहाँ पे। तो ये super spreader event rooster fight Andhra Pradesh के बारे में हमने यहाँ पे बात की। नेक्स्ट बात करेंगे taxing crypto currency transactions. A streamlined tax regime is pivotal to a clear, constructive and adaptive regulatory environment. क्या बताया जा रहा है यहाँ पे? तो देखिए रिसेंटली ही पार्लियामेंट में crypto currency and regulation of official digital currency bill introduce हुआ। क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करना चाहती है सरकार। सबसे खास बात यहाँ पे यह है कि लोगों को एक क्लियर कट पता है कि सरकार क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करना चाहती है, सरकार क्रिप्टो करेंसी के फेवर में नहीं है, उसके बावजूद भी इंडियंस क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्ट कर रहे हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि 10 करोड़ इंडियंस लगभग 10 मिलियन डॉलर, यानी लगभग आप कह लीजिए कि 1 करोड़ रुपया, 75 से 80 करोड़ रुपया टोटल इन्वेस्ट कर चुके हैं क्रिप्टो करेंसी में। तो पहली बात तो क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करना, और उससे भी बड़ी बात क्रिप्टो करेंसी से टैक्स जुटाना। देखिए भारत सरकार के पास ये ताकत है कि वो इनकम टैक्स एक्ट 1961 के रेलेवेंट प्रोविजंस को इन्वोक करके जो लोग भी क्रिप्टो करेंसी में ट्रांजैक्शन कर रहे हैं उनसे टैक्स वसूल सकते हैं। लेकिन टैक्स को वसूलना अपने आप में एक बड़ी बात है। आप कैसे क्रिप्टो करेंसी से कमाए हुए पैसों पे टैक्स वसूलोगे, this is a Herculean task in itself, ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। क्योंकि पहली बात तो क्रिप्टो करेंसी के फ्लो को मॉनिटर करना ये अपने आप में मुश्किल बात है, और आपने फ्लो मॉनिटर कर लिया तो उसकी प्राइसिंग डिसाइड करना, आप कौन से हेड के अंदर ये टैक्स इकट्ठा करोगे इसको डिसाइड करना मुश्किल है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप क्रिप्टो करेंसी की ट्रेडिंग को कैपिटल एसेट मानते हो तो उसके ऊपर कैपिटल गेन्स टैक्स लगेगा। वहीं पे अगर आप इस क्रिप्टो करेंसी की इनकम को स्टॉक एंड ट्रेड और आप कह लीजिए कि मान लीजिए जैसे फॉर एग्जांपल बिजनेस मार्केट्स में, स्टॉक मार्केट्स में अक्सर लोग स्टॉक्स में ट्रेडिंग करते हैं, तो अगर कोई पता चल जाता है इंडिविजुअल की लगातार क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग कर रहा है तो उस ट्रेडिंग से आने वाले पैसे को बिजनेस इनकम माना जा सकता है। तो अभी के लिए ये क्लियरली डिफाइंड नहीं है कि क्रिप्टो करेंसी से कमाए हुए पैसे के ऊपर अगर इनकम टैक्स लगाया जाएगा तो उसको कौन से हेड के अंदर आइडेंटिफाई किया जाएगा। ओके, बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि इनकम टैक्स के पास according to income tax act 1961 ये ताकत ही नहीं है कि वो क्रिप्टो करेंसी के ऊपर टैक्सेस लगा सके। लेकिन देखिए इनकम टैक्स एक्ट 1961 बहुत स्ट्रांग है। अगर आप section 56 of the income tax act देखेंगे तो वहां पे Any other sources of income के ऊपर भी टैक्स लगाया जा सकता है। तो अगर सरकार अपनी पे उतर आए तो वो क्रिप्टो करेंसी के ऊपर डेफिनेटली टैक्स वसूल सकती है, कोई रोक नहीं है सरकार को। लेकिन कुछ और बहुत चैलेंजेस हैं। देखिए, क्रिप्टो करेंसी वर्चुअली ट्रेड की जाती है और स्टोर भी वर्चुअली की जाती है, तो इस प्रकार की क्रिप्टो करेंसी के ऊपर टैक्सेस लगाना बहुत मुश्किल है। और उस क्यों मुश्किल है, इसको हम लोग एक एक करके यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं। पहला यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि भाई क्रिप्टो करेंसी से रिलेटेड एक्सप्लिसिट टैक्स प्रोविजंस नहीं है हमारे इनकम टैक्स एक्ट में, क्योंकि जब इनकम टैक्स एक्ट बना था तो उस क्रिप्टो करेंसी नाम की कोई चीज दुनिया में नहीं थी, अब आ चुकी है। तो क्रिप्टो करेंसी को कौन से हेड के अंदर आप टैक्स करोगे, ये पहली प्रॉब्लम है। दूसरा, क्रिप्टो करेंसी में आप कंप्यूटेशन कैसे करोगे? पहली बात तो किस section of the income tax के अंदर आप टैक्स लगाओगे और किस रेट पे टैक्स लगाओगे। अगर आप कैपिटल गेन्स टैक्स लगाते हो तो अलग रेट आएगा, अगर आप उसको बिजनेस इनकम या अदर सोर्सेज ऑफ इनकम की तरह दिखाते हो तो फिर वो इंडिविजुअल टैक्स स्लैब में आ जाएगा, तो वहां पे और टैक्स रेट्स बढ़ जाएंगे। आपको पता होना चाहिए कि अगर आपकी इनकम सालाना 30 लाख से ज्यादा है तो आपके ऊपर तीस, सॉरी, दस लाख से ज्यादा तो आपके ऊपर 30% का इनकम टैक्स है। कैपिटल गेन्स टैक्स उससे बहुत कम का है। तो किस हिसाब से आप क्रिप्टो करेंसी से आने वाली इनकम में प्रॉफिट मानोगे, कौन से section of the income tax के अंदर आप टैक्स लगाओगे, क्या कैपिटल गेन्स टैक्स के अंदर लगाओगे या इंडिविजुअल टैक्स स्लैब्स के हिसाब से लगाओगे। प्लस सबसे खास बात यहां पे यह है कि किसी के पास मान लो क्रिप्टो करेंसी है, बिटकॉइन है, कोई सा भी कॉइन है, अब उस कॉइन की क्या वैल्यू है, मार्केट वैल्यू, ये कैसे पता करोगे? अलग-अलग जो क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंजेस हैं वो अलग-अलग वैल्यू बताते हैं एक पर्टिकुलर बिटकॉइन की या क्रिप्टो करेंसी की। तो बिटकॉइन की वैल्यू किसी एक एक्सचेंज में कुछ और हो सकती है, दूसरे एक्सचेंज में दूसरी हो सकती है। तो उस पर्टिकुलर क्रिप्टो करेंसी की फेयर मार्केट वैल्यू उस दिन पे क्या है, ये आप कैसे पता करोगे? तो ये कुछ बहुत पोटेंशियल इश्यूज हैं जिसके बारे में सरकार को यहां पे बातचीत करनी पड़ेगी। और ओवरऑल क्रिप्टो करेंसी के ऊपर टैक्स लगाने के लिए सबसे पहले तो सरकार को क्रिप्टो करेंसी को रिकॉग्निशन देना पड़ेगा, और वो रिकॉग्निशन ही भी सरकार ने नहीं दिया है। तो ये एक इश्यू यहां पे निकल के आ रहा है। दूसरा, क्रिप्टो करेंसी में आप टैक्स ज्यूरिसडिक्शन को आइडेंटिफाई कर पाओ, ये अपने आप में बहुत मुश्किल है। क्योंकि देखिए, आपको समझना पड़ेगा कि ये जो, जैसे फॉर एग्जांपल मैं हूं, मान लो मेरे पास 25 बिटकॉइन है, हालांकि होते तो मजा आ जाता, बड़ा अमीर होता मैं, ठीक है ना, लेकिन मान लीजिए हाइपोथेटिकली मेरे पास 25 बिटकॉइन है। अब ये 25 बिटकॉइन मान लो मेरे लेजर में पड़े हुए हैं, लेकिन लेजर किसी फॉरेन कंट्री के सर्वर में पड़ा हुआ है। अब मैं मान लो 25-30 बिटकॉइन का ओनर हूं, तो मैं कोई छोटा मोटा आदमी नहीं, मेरे पास बहुत पैसे हैं, ठीक है, तो मेरी मूवमेंट है, मैं कभी अमेरिका जा रहा हूं, कभी लंदन जा रहा हूं, तो इन 25 बिटकॉइन के ऊपर कौन सा ज्यूरिसडिक्शन टैक्स लगाएगा? इंडिया लगाएगा कि अमेरिका लगाएगा कि यूके लगाएगा, जो कि मेरी मूवमेंट बहुत सारी वेरियस कंट्रीज में है।
तो कुल मिला के एक क्रिप्टो करेंसी कौन से सर्वर में स्टोर है, ठीक है ना, ये आप कैसे डिस्गाइज करोगे, क्योंकि क्रिप्टो करेंसी के मल्टीपल ट्रांसफर्स हैं। तो कल की डेट में मान लो मैंने कोई आप कह लो फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन किया और उसमें पेमेंट बिटकॉइंस में कर दिया, कुछ रेगुलेटेड तो यहाँ पे है नहीं, तो ऐसे केसेस में इंडिया की सरकार मेरे ऊपर टैक्स लगाएगी कि विदेश की सरकार टैक्स लगाएगी। बहुत सारी कंट्रीज ने तो क्रिप्टो करेंसी को बैन कर दिया है, तो ये सब चीजें आइडेंटिफाई कर पानी मुश्किल है। तीसरा, क्रिप्टो करेंसी का ओनर कौन है इस बात को आइडेंटिफाई करना अपने आप में मुश्किल है। क्रिप्टो करेंसी के होल्डर्स इस समय पे बहुत हद तक एनोनिमस है। मान लो मेरे पास अगर क्रिप्टो करेंसी है तो जो मेरा क्रिप्टो एड्रेस होगा उसमें मेरा नाम पता नहीं लिखा होगा, बस अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स का एक कोड होगा और वही मेरी आइडेंटिटी है। मैं उस कोड को एंटर करूंगा, अपना पासवर्ड एंटर करूंगा और क्रिप्टो करेंसी के सर्वर पे मैं लॉगिन कर जाऊंगा। समझ गए बात को? तो मेरा कोई नो your customer norm नहीं हुआ है यहाँ पे। आप बैंक में जाके अकाउंट खुलवाते तो आपके know your customer norms verify होते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे। आप बस एक अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर के बेसिस पे बिटकॉइन के सर्वर पे या किसी भी क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज के सर्वर पे लॉगिन करो और अपनी क्रिप्टो करेंसीज को रेगुलेट करो। अगर आप यूजर नेम पासवर्ड भूल गए मतलब गया आपका, समझ गए? तो बहुत सारे लोगों ने अपनी ब्लैक मनी को यहाँ पे पार्क कर रखा है, उससे क्रिमिनल एक्टिविटीज को फंड करते हैं, टेररिज्म को फंड करते हैं। आप सोचिए अगर किसी को इंडिया के अंदर टेररिस्ट एक्टिविटीज को फाइनेंस करना हो तो पैसे तो इंडिया के अंदर या यूएस डॉलर इंडिया के अंदर लाने मुश्किल है, बिटकॉइंस इंडिया के अंदर लाए जा सकते हैं। तो कल की डेट में यूएई के हैंडलर को इंडिया के अंदर कोई टेररिस्ट ऑपरेशन करवाना है तो वो पेमेंट किसमें कर देगा? बिटकॉइन में कर देगा। और इंडिया के अंदर जो भी बिटकॉइंस में डीलिंग कर रहे होंगे वो इंडिया के अंदर पैसे अवेलेबल करवा देंगे। तो टेररिज्म में भी और ब्लैक मनी में भी ये जो बिटकॉइंस है, करप्ट, ये आपकी जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, ये एक बड़ा चैलेंज लेके आती है हमारे पॉलिसी मेकर्स के सामने। चौथा, the lack of third party information on crypto transactions. ये क्या चीज है? देखिए, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, इस बार अगर आपने इनकम टैक्स का मॉड्यूल देखा हो तो जैसे आप अपनी इंफॉर्मेशन उसमें डालोगे ना, बहुत सारी इनकम आपकी ऑटोमेटिकली पॉपुलेट हो जाएगी सिस्टम के अंदर। क्योंकि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास है C A S S, computer aided scrutiny selection of assessment. तो इसके बेसिस पे कोई भी टैक्स पेयर अपनी इंफॉर्मेशन जैसे ही इनकम टैक्स के सिस्टम में डालेगा, बैंकों में उसके अकाउंट में कितना पैसा उठाया आया है ऑटोमेटिकली इनकम टैक्स इस चीज को उठा लेगा और जितने भी कॉलम्स हैं वो भर जाएंगे। तो बहुत हद तक बैंकों में आपकी कितनी इंटरेस्ट इनकम आई और आपने बाकी क्या पैसा कमाए, ऑटोमेटिकली इनकम टैक्स के सिस्टम में पहुंच जाता है। कैसे पहुंच रहा है? तो थर्ड पार्टीज के थ्रू पहुंच रहा है। थर्ड पार्टी यहाँ पे कौन है? तो बैंक है। तो बैंकों के साथ अपने सिस्टम्स को अलाइन कर लिया है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने। बहुत हद तक इनकम टैक्स को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और ऑटोमेटिक डिजिटल मॉनिटरिंग के थ्रू पता चल जाता है कि एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल के बैंक अकाउंट में कितना पैसा आ रहा है।
तो ये थर्ड पार्टी वाली सुविधा क्रिप्टो करेंसी के मामले में लोगों के पास अवेलेबल नहीं है, सरकार के पास अवेलेबल नहीं है। तो कल की डेट में सरकार को क्रिप्टो करेंसी के ऊपर टैक्स लगाना है तो ये जो थर्ड पार्टी है यहाँ पे यहाँ पे थर्ड पार्टी प्लेयर्स कौन से हो जाएंगे? तो यहाँ पे थर्ड पार्टी प्लेयर हो जाएंगे क्रिप्टो करेंसी इंटरमीडिएरीज, जैसे कि crypto exchanges, wallet providers, network operators, miners, administrators. जो यहाँ पे बिटकॉइंस को और क्रिप्टो करेंसीज को रेगुलेट करते हैं, ये प्लेयर्स हैं थर्ड पार्टी। अब ये प्लेयर्स कभी भी सरकार को इंफॉर्मेशन नहीं देंगे, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को इंफॉर्मेशन नहीं देगी, बहुत मुश्किल है इनसे इंफॉर्मेशन निकालना। तो कल की डेट में सरकार को ऑटोमेटिकली ये पता कर पाना कि क्रिप्टो करेंसी में किसके पास कितना पैसा है वो मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि थर्ड पार्टी आप कह लो सपोर्ट यहाँ पे सरकार के पास नहीं है। और मान भी लो कि ये जो क्रिप्टो इंटरमीडियरीज है ये नो योर कस्टमर नॉर्म्स के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर भी देती हैं अगर सरकार को, तो बहुत हद तक फिजिकल ट्रांजैक्शन सरकार नहीं ट्रैक कर पाएगी। तो एक बिटकॉइन के बदले आपने कोई एसेट खरीद ली, दुकान में सामान खरीद लिया, कोई बहुत बड़ा आईफोन, मतलब इस टाइप की चीजें खरीद ली, तो ऐसे ट्रांजैक्शंस सरकार के एम्बिट से हमेशा ही बाहर रहेंगे। तो आप समझ सकते हो कि क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करना और उसके बाद उसके ऊपर टैक्स लगाना, ये अपने आप में एक बहुत मेजर चैलेंजेस है सरकार के सामने। और इन मेजर चैलेंजेस को सॉर्ट आउट करने के लिए इंटरनेशनल प्रैक्टिसेस को देखना पड़ेगा, बहुत सारे आप कह लो स्टैट्यूटरी प्रोविजंस लेके आने पड़ेंगे, क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट करना पड़ेगा, उसको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा as a potential currency in India. वही सरकार अभी रेगुलेट करने को तैयार नहीं, चूंकि सरकार क्रिप्टो करेंसी को रेगुलेट नहीं करती। ठीक है, तो ये सब बातें ओवरऑल बताई गई हैं। तो सबसे पहले इनकम टैक्स एक्ट के स्टैट्यूटरी प्रोविजंस के अंदर आपको प्रॉपर डेफिनेशन डिफाइन करनी पड़ेगी क्रिप्टो एसेट्स के लिए कि क्रिप्टो एसेट्स क्या है, उनको टैक्स पर्पसेस के लिए किस प्रकार से टैक्सेबल किया जा सकता है, गाइडलाइंस क्या है उनसे रिलेटेड, ये प्रॉपर तरीके से सामने लेके आना पड़ेगा भारत सरकार को, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को। ठीक है ना। फिर अगर आप देखो तो यूनाइटेड स्टेट्स में जब भी आप टैक्स भरोगे ना तो वहां पे मैंडेटरी डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट है। यूनाइटेड स्टेट्स में जब आप टैक्स फाइल करते हो तो वहां पे आपकी कौन से हेड में एग्जैक्टली किस पर्टिकुलर सोर्स से इनकम आई आपको लिखना पड़ेगा। इस प्रकार की टैक्स फाइलिंग रिक्वायरमेंट इंडिया के अंदर नहीं है, तो हमारे लीगल फ्रेमवर्क को बदल के यूएस के टैक्स रिटर्न वाले मतलब पैटर्न पे हमें भी अपने टैक्स रिटर्न्स को बनाना चाहिए। हालांकि वो थोड़े से ट्रिकी हो जाते हैं, इंडिया में लोगों के अंदर फाइनेंशियल अवेयरनेस इसलिए इतनी नहीं है, इसलिए हमारे टैक्स रिटर्न फॉर्म्स को सिंपल बनाया गया है। फिर जो लोग भी क्रिप्टो करेंसीज में डील कर रहे हैं उनकी रियल आइडेंटिटीज टैक्स डिपार्टमेंट को पता होना चाहिए, क्योंकि अभी के लिए क्या है कि क्रिप्टो एक्सचेंजेस में आपका नो योर कस्टमर नाम नहीं होता। जैसे कि मैंने बताया एक अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर आपका आइडेंटिटी होगी, आपका नाम, पैन कार्ड, इससे कोई मतलब नहीं है। तो प्रॉपर तरीके से रजिस्ट्रेशन करवाना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के साथ, ये यहाँ पे बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, हमारे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के ऑफिसर्स को, गवर्नमेंट ऑफिसर्स को ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में ट्रेनिंग देना, ये सब भी यहाँ पे जरूरी है।
अगर आप यूएस की बात करो और इंटरनेशनली देखो तो United Nations Office on Drugs and Crime, Cyber Crime and Anti Money Laundering Section UNODC CMLS, इसने अपना एक unique crypto currency training module बनाया है, जिसके चलते टैक्स ऑफिसर्स को ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी और क्रिप्टो करेंसी किस प्रकार से काम करती है इसमें ट्रेनिंग दी जाती है। कुछ इस प्रकार की ट्रेनिंग इंडिया के भी इनकम टैक्स ऑफिसर्स को देने की जरूरत है ताकि वो क्रिप्टो करेंसी के ट्रांजैक्शंस को ट्रैक कर पाए। जो टैक्स अथॉरिटीज है इंडिया के अंदर उनको अपने आप को इक्विप करना पड़ेगा with the latest forensic software, जैसे कि यूएस में चलता है एलिप्टिक फॉरेंसिक सॉफ्टवेयर, यूएस की इंटरनल रेवेन्यू सर्विसेज को इस्तेमाल करती है, और ग्राफसेंस नाम का जो सॉफ्टवेयर है वो यूरोपियन यूनियन इस्तेमाल करती है। तो इस प्रकार के सॉफ्टवेयर्स को इंडियन टैक्स अथॉरिटीज द्वारा इस्तेमाल करना पड़ेगा ताकि क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस रियल टाइम में इन अथॉरिटीज को पता चल सके और ये अथॉरिटीज प्रॉपर तरीके से सही समय पे एक्शन ले सके। ये सब ओवरऑल बातें यहाँ पे बताई गई हैं। ये आर्टिकल इतना इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि इसको लिखा है आस्था सुमन जी ने। ये इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज की ऑफिसर है, deputy commissioner income tax Karnataka and Goa में इस समय पे पोस्टेड है। साथ साथ ईशांत शर्मा साहब ने अपने व्यू पॉइंट दिए जो कि इंडियन रेलवे अकाउंट सर्विसेज में काम कर रहे हैं और इस समय पे डिविजनल फाइनेंस मैनेजर हैं Bengaluru division south western railways के। तो दो बड़े ही सीनियर सिविल सर्वेंट्स ने इस पर्टिकुलर आर्टिकल को लिखा है, तो आप कह सकते हो कि आर्टिकल में दम है। काफी अच्छे व्यू पॉइंट्स भी यहाँ पे बताए गए हैं। नेक्स्ट आते हैं friend in need. India and Sri Lanka have shown an ability to quickly act on promises to each other. ये रिसेंटली यहाँ पे क्या हुआ है कि भाई इंडिया और श्रीलंका, तो हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर जयशंकर साहब और श्रीलंका के फाइनेंस मिनिस्टर बसिल राजपक्षे, इनके बीच में एक वर्चुअल मीटिंग हुई ऑनलाइन सैटरडे को। और यहाँ पे इंडिया ने श्रीलंका को एश्योरेंस दिया कि भाई जो भी आपके सामने इकोनॉमिक चैलेंजेस आ रहे हैं और पैंडेमिक के चलते चैलेंजेस आ रहे हैं, जितना हो सकेगा इंडिया आपकी मदद करने की कोशिश करेगा। यहाँ पे श्रीलंका के सामने बहुत जल्दी ही कुछ टफ डिसीजंस आने वाले हैं। जैसे रिसेंटली प्रेसिडेंट गोटाबाया राजपक्षे को एक डिसीजन लेना है बाय एटीन्थ ऑफ जनवरी कि 500 मिलियन डॉलर्स के डेप्ट को सर्विस किया जाएगा कि नहीं। समझिए, श्रीलंका की सरकार पूरी दुनिया से उधार उठाती है, बहुत सारी कंट्रीज से उधार उठाती है, डोमेस्टिकली उधार उठाती है। उसके लिए श्रीलंका की सरकार अपने बॉन्ड इशू करती है, जिसको आप ट्रेजरी बिल्स या गवर्नमेंट सिक्योरिटीज भी बोल सकते हो। श्रीलंका के अंदर हो सकता है कोई और नाम लिया जाता हो। अब ऑब्वियस सी बात है, जब इन बॉन्ड का मैच्योरिटी पीरियड आ जाएगा तब श्रीलंका की सरकार को पैसा लौटाना होगा। ऐसा ही 500 मिलियन डॉलर श्रीलंका की सरकार को 18 जनवरी को लौटाना है। अब या तो श्रीलंका की सरकार ये पैसा लौटा दे, और अगर श्रीलंका की सरकार यहाँ पे डिफॉल्ट करती है तो जिससे यहाँ पे पैसा उठाया है वो श्रीलंका का कोई ना कोई एसेट हथिया सकता है। जैसे कि आपको पता होना चाहिए कि चाइना ने हम्बनटोटा पोर्ट श्रीलंका का 99 साल की लीज पे ले लिया है। कैसे ले लिया? तो श्रीलंका ने चाइना से उधार उठाया था और चाइना को उधार लौटा नहीं पाए तो श्रीलंका ने लीज ले लिया उस पोर्ट की।
तो इस समय पे श्रीलंका ने इतना उधार उठा लिया है कि इनके पास उधार चुकाने के पैसे नहीं बचे। ऊपर से क्रेडिट क्रंच चल रहा है, जीडीपी कम हुई है, कोविड 19 के चलते टूरिज्म एक्सपोर्ट रेमिटेंसेस को नुकसान पहुंचा है, श्रीलंका के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स बहुत कम हो गए। 2019 में श्रीलंका के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व थे 7.5 बिलियन डॉलर, नवंबर 2021 तक वो 1.6 बिलियन डॉलर के आ गए। 2021 तक 7 बिलियन डॉलर की डेब्ट पेमेंट वापस करनी है श्रीलंका को। तो राजापाक्सा सरकार के पास प्रॉब्लम्स बहुत ज्यादा है और इस प्रॉब्लम के समय राजापाक्सा सरकार दो देशों के पास भाग रही है, एक चाइना के पास, एक इंडिया के पास। इंडिया चाइना दोनों ही श्रीलंका की मदद करना चाहते हैं क्योंकि दोनों के ही इंटरेस्ट है श्रीलंका में। Recently Chinese foreign minister Wang Yi साहब ये श्रीलंका गए भी थे और वहां पे उन्होंने श्रीलंका के को जितना भी उधार दिया है उसको रिस्ट्रक्चर करने की बात की है। चाइना ने भर भर के पैसा उधार दे रखा है। तो बीजिंग ने अभी रिसेंटली ही 1.5 बिलियन डॉलर का करेंसी स्वैप अरेंजमेंट भी फॉरवर्ड किया है किसको, श्रीलंका को। राजपक्षे सरकार ने इंडिया से भी रिक्वेस्ट की और हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, ओवरऑल यहाँ पे फोर प्रॉन्ग इनिशिएटिव की बात की, जहां पे इंडिया लाइंस ऑफ क्रेडिट देगा श्रीलंका को, ठीक है ना, फ्यूल, फूड और मेडिसिन के लिए इंडिया श्रीलंका की करेंसी को ओवरऑल एक्सेप्ट करेगा। करेंसी स्वैप इंडिया ने किया है 400 मिलियन डॉलर का, डेप्ट रेफरेंस इंडिया ने दिए है श्रीलंका को, और ये सब कुछ एश्योरेंसेस के बाद ही दिया है इंडिया ने। इंडिया और श्रीलंका के रिश्ते थोड़े गड़बड़ाए थे जब ईस्ट कंटेनर टर्मिनल प्रोजेक्ट को श्रीलंका ने खारिज किया था, लेकिन उसके बाद कुछ अच्छी न्यूज सुनने को आई है। Trincomalee oil farms project India Sri Lanka के बीच में फाइनल हो गया है, जिसमें इंडिया की जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लंका वाली कंपनी है वो पार्टिसिपेट कर रही है। तो इसके चलते इंडिया डेफिनेटली श्रीलंका की फाइनेंशियल फील्ड में थोड़ी मदद कर रहा है और ऑब्वियस सी बात है इंडिया इसमें कुछ एश्योरेंसेस चाहेगा। आज की डेट में इंडिया फाइनेंशियली श्रीलंका को मदद करे, कल श्रीलंका कोई प्रोजेक्ट कैंसिल कर दे, ये चीजें सही नहीं है। तो इंडिया ने अभी के लिए 400 मिलियन डॉलर की करेंसी स्वैप एग्रीमेंट यहाँ पे आप कह लो अप्रूव किए और 500 मिलियन डॉलर का जो डेप्ट पेमेंट है श्रीलंका का उसको यहाँ पे डेफर किया। तो 900 मिलियन डॉलर की उधार की पेमेंट्स की हेल्प मिली है यहाँ पे श्रीलंका को इंडिया की तरफ से। अब समझिए इंडिया और श्रीलंका के बीच में जो आउटस्टैंडिंग इश्यूज है वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स है। पहली बात तो इंडिया को इस बात से प्रॉब्लम है कि चाइना एक हद से ज्यादा श्रीलंका के इंटरनल अफेयर्स में इंटरवीन करता है। श्रीलंका बहुत ज्यादा चाइना के डेप्ट के अंदर डूबा जा रहा है, इस बात से इंडिया को प्रॉब्लम है। लेकिन श्रीलंका बोलता है कि तुम अपना काम देखो, हम तो दूसरी कंट्री से मदद लेंगे ही लेंगे। प्लस इंडिया श्रीलंका के ऊपर फिशरमैन वाला भी इशू चल रहा है। अक्सर कर श्रीलंका की नेवी हमारे इंडियन फिशरमैन को पकड़ लेती है। कुछ दिन पहले इंडियन फिशरमैन की एक वेसल श्रीलंका नेवी वेसल से टकरा के डूब गई, बहुत सारे हमारे श्रीलंकन फिशरमैन की मृत्यु हो गई। तो ये एक बहुत बड़ा इशू है। उसके बावजूद भी कहीं ना कहीं इंडिया और श्रीलंका ने अपनी लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन को ओपन कर रखा है, बातचीत कर रहे हैं। तमिल कम्युनिटी के लिए ओवरऑल क्या रिलैक्सेशंस किए जा रहे हैं श्रीलंका में बुद्धिस्ट मेजॉरिटी सरकार के द्वारा, सिन्हला बुद्धिस्ट के द्वारा। ये अपने आप में एक बहुत मेजर स्टिकिंग पॉइंट है इंडिया श्रीलंका के रिश्तों के बीच का। और जो सबसे बड़ा स्टिकी पॉइंट है वो है चाइना का excessive interference in the Sri Lankan internal affairs, जो कि कहीं ना कहीं इंडिया को स्लीपलेस नाइट्स दे रहे हैं। बट उसके बावजूद भी इंडिया श्रीलंका एक दूसरे के साथ इंगेज कर रहे हैं। 900 मिलियन डॉलर्स की मदद रिसेंटली मिली है इंडिया की तरफ से श्रीलंका को। और ऑब्वियस सी बात है, ईस्ट ये जो त्रिंकोमाली ऑयल फार्म डील है, इसके साथ साथ कुछ इनफॉर्मल एश्योरेंसेस भी आए होंगे श्रीलंका की तरफ से इंडिया को, तब जाके इंडिया ने यहाँ पे पैसे के डेप्ट में मामले में श्रीलंका को सपोर्ट किया। लेट्स सी लॉन्ग टर्म में किस हद तक इंडिया अपने स्ट्रेटेजिक एसेट्स को सेफगार्ड कर पाता है श्रीलंका के अंदर, ये एक बड़ा सवाल है। नेक्स्ट आर्टिकल है unconquered. A test series win in South Africa proved elusive and India seems like a side in transition. तो साउथ अफ्रीका में क्या हुआ आपको पता ही है, पहला टेस्ट तो इंडिया ने बड़े जोर शोर से जीता, तो सबको लगा कि भाई South Africa is the last unconquered bastion, India Australia में जाकर ऑस्ट्रेलिया को हरा चुका है, इंडिया इंग्लैंड में जाकर इंग्लैंड को हरा चुका है, इंग्लैंड के साथ 2-1 की लीड पे था इंडिया। हालाँकि टेस्ट सीरीज रुक गई, रुक क्यों गई? क्योंकि भाई क्रिकेटर्स को आईपीएल खेलने में ज्यादा इंटरेस्ट था, तो जो फाइनल टेस्ट मैच था इंग्लैंड के अंदर वो हो नहीं पाया। कोविड नाइनटीन के भी कुछ प्रोटोकॉल्स आ गए थे, इंडिया के पास फिजियोज नहीं थे, जो भी चीज है। अभी के लिए देखा जाए तो रोहित शर्मा और रविंद्र जडेजा इंजर्ड थे और यहाँ पे test series India South Africa के अंदर हार चुका है। ठीक है, तो कुल मिला के यहाँ पे उसके बाद विराट कोहली ने आप देखो तो रिटायरमेंट ले लिया। शुरुआत में जब पहला टेस्ट मैच हारी साउथ अफ्रीका तो क्विंटन डी कॉक ने प्रीमेच्योर रिटायरमेंट ले लिया, तो इंडिया को लगा कि अब तो इंडिया यहाँ पे जीत जाएगी, लेकिन उसके बाद डीन एल्गर की लीडरशिप के अंदर दो लगातार टेस्ट मैच जीती है यहाँ पे साउथ अफ्रीका। जोहान्सबर्ग में भी जीत गई और उसके बाद तीसरा जो टेस्ट मैच था वो भी यहाँ पे जीत गई। जो विराट कोहली है उन्होंने यहाँ पे टेस्ट मैच से संन्यास ले लिया। उसके बाद बहुत सारे प्लेयर्स उनके इस डिसीजन को सपोर्ट भी कर रहे हैं और चैंपियन प्लेयर है नो डाउट इसमें कि भाई जो भी है ओवरऑल टीम परफॉर्मेंस होती है, टीम परफॉर्मेंस की वजह से हारना और कैप्टनसी वगैरह यहाँ पे लगी रहती है। दो प्लेयर्स का फॉर्म यहाँ पे बहुत खराब बताया जा रहा है, एक चेतेश्वर पुजारा का, अजिंक्य रहाणे, इन दोनों को ही टेस्ट बैट्समैन की कैटेगरी में अव्वल दर्जे का प्लेयर माना जाता है, बट इनकी जो परफॉर्मेंसेस थी वो परफॉर्मेंसेस काफी गड़बड़ थी। बहुत छोटे-छोटे टारगेट्स मिले थे साउथ अफ्रीका को चेस करने के लिए, तो ऑटोमेटिकली ही यहाँ पे आपका जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद शमी जैसे बॉलर्स के लिए स्कोर्स को डिफेंड करना मुश्किल हो जाता है। ओवरऑल मेजर न्यूज यहाँ पे ये निकल के आई थी कि विराट कोहली ने टेस्ट की चैप ये कैप्टनशिप से रिजाइन कर दिया, मतलब हट गया उन्होंने। अभी के लिए देखा जाए तो टेस्ट में सबसे सक्सेसफुल कैप्टन रहे कोहली अब तक के 68 मैचेस में 40 टेस्ट मैच कोहली की कैप्टनशिप में इंडिया जीती। अब मैं आपको एक बात बता दूँ, इस प्रकार के जो टॉपिक्स होते हैं ना, इनमें सीधे सवाल नहीं बनेगा, ना ही प्रीलिम्स में बनेगा और ना ही मेंस में बनेगा। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूँ, जब आप इंटरव्यू दोगे ना और अगर आपने डैफ के फॉर्म को यहाँ पे ये लिख दिया कहीं पे भी डैफ के फॉर्म में कि आपको क्रिकेट में इंटरेस्ट है, तो भाई ये टॉपिक्स बड़े सेंसिटिव क्वेश्चंस बन सकते हैं। आप बहुत आसानी से एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आपने अपने डैफ के फॉर्म में या अपने इंटरव्यू के समय ये बोल दिया कि आप क्रिकेट में इंटरेस्ट रखते हो। अभी जो इंटरव्यूज अगर मान लो हो रहे हैं तो आपसे ये पूछा जा सकता है कि विराट कोहली की रिटायरमेंटशिप को लेके आपका क्या बोलना है, क्या परफॉर्मेंस रही है विराट कोहली की, क्या परफॉर्मेंस रही है इंडिया टीम की टेस्ट में, टी ट्वेंटी में, ओडीआई में। तो अगर कभी भी आप ये बोलते हो अपने किसी भी इंटरव्यू में, खासकर यूपीएससी के इंटरव्यू के डैफ फॉर्म में ओरली कि आपको क्रिकेट में इंटरेस्ट है, तो इस प्रकार के टॉपिक्स पे अपनी कमांड रखना, चूंकि क्रॉस क्वेश्चंस आएंगे जबरदस्त तरीके से। हो सकता है कि आपके आधे घंटे के इंटरव्यू में 20 मिनट तक वो आपसे क्रिकेट पे ही सवाल पूछते रहे। क्योंकि आपको ये बात बहुत अच्छी तरीके से बताया, बहुत सारे लोगों ने भी बताया होगा कि जब इंटरव्यू होता है यूपीएससी का, वो पर्सनालिटी टेस्ट होता है और पर्सनालिटी टेस्ट में आपका अवेयरनेस चेक करते हैं। तो जरूरी नहीं है कि वो आपसे इंटेलेक्चुअल सवाल पूछे, हो सकता है कि वो स्पोर्ट्स के फील्ड में ही आधे घंटे तक आपसे सवाल पूछते रहे, उनको वही बात करने में मजा आ जाए, ठीक है। और अगर आपने क्रिकेट में इंटरेस्ट दिखाया है और आपको बेसिक बैकग्राउंड इन्फो नहीं है इंटेलेक्चुअल और एनालिटिकल, तो फिर काम गड़बड़ा जाएगा। इसलिए मैं इस प्रकार के टॉपिक्स को यहाँ पे टेकअप करके इनका पोटेंशियल आउटकम बता रहा हूं कि ये टॉपिक्स आपको किस तरीके से एग्जाम में परेशान कर सकते हैं। नेक्स्ट है storm warnings of a Megacity collapse. यहाँ पे बात की जा रही है फंक्शनल मेट्रोपॉलिटन सिटीज के बारे में। What urban needs today is not flashy retrofitted smart enclaves but sound functional metropolitan cities. मतलब हमारी मेट्रोपॉलिटन सिटीज ओवरऑल साउंड तरीके से फंक्शनल होनी चाहिए, उनके अंदर छोटे छोटे रेट्रोफिटेड, रेट्रोफिटेड मतलब एक छोटा सा इलाका आपने आइडेंटिफाई किया, वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत ही जबरदस्त कर दिया और बोल दिया कि भाई ये one of the smart enclave है बड़ी मेट्रोपॉलिटन सिटी का। ये नहीं चाहिए हमें, पूरी तरीके से फंक्शनल डाइवर्स मेट्रोपॉलिटन सिटी चाहिए। किस हिसाब से बात की जा रही है यहाँ पे? तो चेन्नई में जब मानसून आया, और चेन्नई में मानसून विंटर्स में आता है, आपको पता होना चाहिए, 30 दिसंबर 2021 तक बारिश होती रही, खतरनाक बारिश थी, और ये हमारे पॉलिटिकल लीडर्स को याद दिलाती है कि भाई एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स के प्रति किस हद तक हमारे अर्बन आप कह लो इंस्टीट्यूशंस वल्नरेबल हैं। जब बारिश हुई थी तो तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई, जहां पे एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, एक मेजर सी पोर्ट है, वो ऑलमोस्ट लॉकडाउन में चला गया। एम्बुलेंस सायरन बजाते हुए सड़कों पे जा रहे थे, सड़कों पे नेवर एंडिंग जाम लगा हुआ था, इतना लंबा जाम, ट्रेनें रुक गई पानी की वजह से, लोग ट्रेनों से उतर के पैदल घर जा जाने लगे, रात तक घर नहीं पहुंच पा रहे थे। इस प्रकार की बारिश दिसंबर 2015 में भी आई थी, कहां पे? चेन्नई में। तो उस समय की याद हमको यहां पे आ गई, ठीक है ना। तो कुल मिला के इस हद तक आप कह लो बारिश हुई और मानसून का इतना तगड़ा इंपैक्ट आया कि कुछ समय के लिए कोविड 19 को तो तमिलनाडु में और चेन्नई में लोग यहाँ पे भूल गए। अगर आप देखो तो 2021 का जो मानसून आया चेन्नई ना, एक समय पे एक दिन में 24 सेंटीमीटर तक की रेनफॉल हो गई, जो बहुत ज्यादा होती है। तो यहाँ पे क्लाइमेट चेंज की तरफ एकदम से फोकस चला गया।
इकोलॉजिकल और सस्टेनेबिलिटी कैटर्न्स मतलब कंसर्न्स को यहाँ पे प्रायोरिटी देना, इसकी तरफ लोगों का ध्यान चला गया और ये रह रह के लोगों का ध्यान इस चीज की तरफ जाता है, लेकिन उसके बावजूद भी लॉन्ग टर्म में हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं वो ज्यादा स्टेप्स लेते नहीं। अगर इकोलॉजिकल कंसर्न्स के रिस्पेक्ट से देखा जाए हमारी कंट्री में क्या-क्या हो रहा है, तो हम लोग ग्रीन रूफ्स बनवा रहे हैं, सोलर पावर का ज्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन जब बात आती है नेचुरल फ्लड प्लेन की कंजर्वेशन की, रिवर कंजर्वेशन की, मैनग्रोव मार्शेस गार्डन के कंजर्वेशन की, तो उस पर हम लोग ज्यादा ध्यान नहीं देते। वहां पे इंक्रोचमेंट पूरी तरीके से चल रहा है। अगर आप देखो तो reforms in urban planning capacity in India, ये एक रिपोर्ट आई है नीति आयोग की, और इस रिपोर्ट में नीति आयोग ने क्या बोला है कि भाई Covid nineteen pandemic as a revelatory movement that underscores the dire need for all cities to become healthy cities by 2030। 2030 तक सारी सिटीज को हेल्थी सिटीज बनना बहुत जरूरी है। अगर नहीं बनती और उस बीच में कोई कोविड नाइनटीन का पैंडेमिक आ जाता है तो उस केस में उस शहर का जो कंसोलिडेटेड आप कह लो नुकसान होगा वो बहुत ज्यादा होगा। और क्लाइमेट इंपैक्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आप क्लाइमेट इंपैक्ट को अपने प्लानिंग में इंक्लूड नहीं करते हो तो लॉन्ग टर्म में जो नुकसान है वो बहुत ज्यादा है। अगर आप देखें तो भाई नीति आयोग रिकमेंड करता है 500 priority cities to be included in a competitive framework, adopting participatory planning tools, surveys and focus group discussions to assess the needs and aspirations of the citizen. Long term में किसी एक पर्टिकुलर शहर में लोगों की क्या जरूरतें हैं, ओवरऑल लोग किस प्रकार से किसी इमरजेंसी सिचुएशन को टैकल करेंगे, इस चीज के लिए कंसोलिडेटेड प्लानिंग की जरूरत है, ऐसा नीति आयोग ने अपनी रिपोर्ट में बोला। लेकिन अगर आप तमिलनाडु की बात करो तो तमिलनाडु में अर्बन इलाकों में अर्बन लोकल बॉडीज के पिछले 10 सालों से इलेक्शन ही नहीं हुए हैं। एक तरफ नीति आयोग अपनी रिपोर्ट में बोल रहा है कि डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड लोकल गवर्नमेंट का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है when it comes to tackling the local ecology in a sustainable manner, और वहीं पे अगर आप देखो तो तमिलनाडु जैसे स्टेट में जहां पे साइक्लोन अक्सर कराते हैं, चेन्नई में वेदर पैटर्न्स इतने बिगड़ जाते हैं, वहां पे पिछले एक डिकेड में अर्बन लोकल बॉडी के इलेक्शन ही नहीं हुए हैं। समझ गया? तो आगे आने वाले समय में भाई हमें इस बात को ध्यान रखना है कि ओवरऑल अर्बन इलाकों में सस्टेनेबल डेवलपमेंट होना चाहिए। अब अर्बन इलाकों में एक बड़ी प्रॉब्लम है कि लोग रहे कहां, लोगों के पास रहने की जरूरत नहीं है, इसलिए सरकार नए हाउसिंग स्टॉक्स बना रही है। 7,933 अर्बन सेटलमेंट्स बनाए जा रहे हैं देश के बहुत सारे हिस्सों में, ज्यादातर उन शहरों में जहां पे आधी आबादी एक मिलियन से ज्यादा है। अब प्रॉब्लम यह है कि एक मिलियन से ज्यादा वाली आबादी वाले शहरों में कोई भी मास्टर प्लान नहीं है और इनफॉर्मल तरीके से चीजें होती हैं। जो मुंबई और चेन्नई के आप कह लो नेचुरल पॉकेट्स हैं, जो नेचुरल वेटलैंड्स हैं, फ्लैट प्लेन्स हैं, वहां पे क्या होता है, इंक्रोचमेंट होता है। और इंक्रोचमेंट अमीर भी करते हैं, गरीब भी करते हैं।
लेकिन जब कोई वेदर पैटर्न उल्टा सीधा हो जाता है, कोई आपदा आ जाती है, तो उस समय पर पूरा का पूरा इल्जाम गरीबों के इंक्रोचमेंट में डाल दिया जाता है, अमीरों के इंक्रोचमेंट को इग्नोर कर दिया जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुंबई की मीठी रिवर की बात की जाए तो मुंबई में एक Mithi river development and protection authority है। जब 2005 में मुंबई में फ्लड्स आए तो उसके बाद इस पर्टिकुलर अथॉरिटी ने जो गरीबों ने अपने झोपड़पट्टियां वगैरह बनाई थी, इंक्रोचमेंट बनाए थे, उनको हटाने की बात की गई। लेकिन जो बड़े-बड़े परमानेंट स्ट्रक्चर, IT hubs वगैरह बनाए गए थे इन इंक्रोचमेंट वाली जगहों पे, उनको नहीं टच किया गया। उनको बोला गया कि भाई इनको टच करोगे तो बहुत नुकसान हो जाएगा। तो कुल मिला के अगर आप देखो तो इन बड़े शहरों में म्युनिसिपल काउंसिल्स के रोल पे को बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। प्लानिंग के समय पे जब इंक्रोचमेंट होता है तो अमीर गरीब दोनों इंक्रोचमेंट करते हैं, लेकिन जब कोई गड़बड़ इवेंट हो जाता है तो गरीबों के ऊपर सारा इल्जाम डाल दिया जाता है और बड़े-बड़े कॉमर्शियल इंक्रोचमेंट को छुआ नहीं जाता। जैसे फॉर एग्जाम्पल चेन्नई के अंदर फ्लड्स आ जाते हैं तो ड्रेन नेटवर्क की तरफ सबका ध्यान जाता है, लेकिन चेन्नई का एक बहुत बड़ा मार्श लैंड है पलीकरनई। अब आप बोलोगे मार्श लैंड का मतलब क्या होता है? मार्श लैंड मतलब एक मिट्टी टाइप की जगह कि अगर लिमिट से ज्यादा पानी वहां पे अगर बरस जाता है तो वो मार्श लैंड उस पानी को सोख लेगा। अब इस मार्श लैंड के ऊपर कॉमर्शियल इंक्रोचमेंट हो रहा है और इस कॉमर्शियल इंक्रोचमेंट की तरफ किसी का भी ध्यान नहीं जाता चेन्नई के अंदर, क्योंकि बड़े-बड़े कॉर्पोरेट्स की बिल्डिंग बनी हुई है तो उनको हिला पाना मुश्किल है, उनके पॉलिटिकल कनेक्शंस वगैरह है। तो इंक्रोचमेंट यहाँ पे मार्केट फोर्सेस के हिसाब से हो रहा है, ओवरऑल इन्वायरमेंट की सस्टेनेबिलिटी के हिसाब से नहीं हो रहा है। इन्वायरमेंटल की सस्टेनेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लस एक बात और बता दें, अगर आप देखो तो चेन्नई मुंबई जैसे शहरों में एक और बहुत बड़ा इवेंट ये देखा जा रहा है कि अब देखो मेन शहर में तो रहने की जगह बची नहीं है, तो कुछ लोग क्या है कि शहर से बाहर निकल के जाके रहते हैं। जैसे कि चेन्नई मेट्रोपॉलिटन डेवलपमेंटल अथॉरिटी ने क्या किया है कि चेन्नई शहर के बाहर बहुत सारे पॉकेट्स आइडेंटिफाई किए, वहां पे जाके लोग रह सकते हैं, वहां पे जमीनें वगैरह सस्ती हैं। बट जमीनें तो वहां पे सस्ती हैं, ना वहां पे हॉस्पिटल है, ना वहां पे बच्चों के पढ़ने के स्कूल है, ना वहां सड़कें बनी हुई है, ना वहां पीने का पानी है, ना वहां सैनिटेशन है। तो क्या है कि शहर के अंदर जगह बहुत कम बची है, तो पॉपुलेशन को बाहर शिफ्ट करने की बात की जा रही है। लेकिन जहां बाहर आप पॉपुलेशन शिफ्ट कर रहे हो वहां पे लोगों के लिए बेसिक फैसिलिटीज तक अवेलेबल नहीं है। तो इस प्रकार की अनसस्टेनेबल डेवलपमेंटल पॉलिसीज को इंप्लीमेंट किया गया है इंडिया के अंदर, और इसके लिए पूरी तरीके से सरकार रिस्पॉन्सिबल नहीं है, लोग ज्यादा हैं और ओवरऑल जगह कम है, तो इस प्रकार की प्रॉब्लम्स तो यहाँ पे होंगी। लेकिन जो डेवलपमेंट हुआ है वो बहुत अनसस्टेनेबल तरीके से हुआ है, और ये हमको पता कब चलता है? जब भाई चेन्नई और मुंबई जैसे शहरों में बाढ़ आती है। जब बाढ़ आती है लोग मरना शुरू करते हैं, पूरा का पूरा पब्लिक ट्रांसपोर्ट ठप हो जाता है, सिटी स्टैंड स्टिल में आ जाती है, तब जाके हमारे पॉलिसी मेकर्स को कुछ समय के लिए याद आता है कि भाई क्लाइमेट चेंज हो रहा है, इकोलॉजी को ध्यान रखना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट करना है। और जैसे ही इवेंट खत्म होता है, जैसे अभी बारिश वगैरह बंद हो गई, लोग भूल गए। अब अगले साल जब फिर मानसून आएगा, फिर बारिश आएगी, तब फिर एकदम से लोगों को प्रॉब्लम याद आएगी। तो आज की डेट में जरूरत यह है कि भाई हम साउंड फंक्शनल मेट्रोपॉलिटन सिटीज बनाएं जो फ्लड्स हैंडल कर सके, हीट वेव्स हैंडल कर सके, पॉल्यूशन हैंडल कर सके, मास मोबिलिटी को हैंडल कर सके। हमें ये नहीं चाहिए कि हम फ्लैशी स्मार्ट अर्बन इनक्लेव्स बना रहे हैं जहां पे कुछ पॉकेट्स में हमने जरूरत से ज्यादा डेवलपमेंट कर दी, चमक धमक कर दी और ओवरऑल सिटी की साउंडनेस पे ध्यान नहीं दिया। हमें ओवरऑल सिटी फंक्शनल चाहिए जो floods, heat waves, mass mobility और पॉल्यूशन जैसी सिटी चीजों को टैकल कर सके। यह बताया गया यहाँ पे जी अनंत कृष्णन जी के द्वारा, जो कि एक चेन्नई बेस्ड जर्नलिस्ट है। Thank you for watching friends. ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस video को शेयर करिएगा। ज्वाइन बटन दबा के अगर हेल्प कर सके तो जरूर दबाएं दोस्तों, उससे काफी मदद मिलती है। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए।